देखे class 9 के exercise 13.4 का question number 3 है हमारे पास question में हमसे बोला गया है find the total surface area of a hemisphere of radius 10 cm तो हमें एक hemisphere का total surface area find करना है जबकि उसकी जो radius है वो 10 cm है ठीक है तो यहाँ पर हमारे पास hemisphere है जिसकी radius हमें 10 cm गिवन है तो सबसे पहले solution में इसके हम R लिख लेंगे R कितना है हमारे पास 10 cm total surface area of the hemisphere अगर हमें hemisphere का total surface area निकालना है तो हमारे पाँ formula होता है 3 pi R square ठीक है तो 3 यहाँ पर ऐसे ही रखेंगे multiply 22 upon 7 यहाँ पर pi की value 22 upon 7 भी होती है मगर यहाँ पर बोला गया है कि pi की value को 3.14 रखना है तो यहाँ पर 3.14 आप रख लें multiply R आपके पास कितना है 10 तो 10 to the power 2 आजाएगा क्योंकि R के उपर power 2 है तो 3 multiply 3.14 को ऐसी रखें 10 to the power 2 का मतलब क्या होता है 100 10 into 10 करेंगे तो 100 आजाएगा 3 multiply जब 3.14 की multiply 100 से आप करेंगे तो यह 314 आजाएगा 2 डे आगे चला जाएगा जो है point जब क्योंकि 100 से multiply हो रहे है 100 में 2 0 है अब जब इन से इसकी multiply करेंगे 3 forza 12 carry 1 3 1 za 3 और 1 4 और 3 3 za 9 cm square तो यह इसका total surface area प्रियान